हलो प्रेंग्स आज मैं अपने गाओं के जिन में आज मैं करता हूं बाइसेप्स का वर्काउट जैन दोस्तों, दोस्तों मैं शामवीर तालियान और स्वागत है आपका तालियान फिट्मेस में दोस्तों आज हम आपको दिखा रहे हैं मिश्टर वर्ल्ड अनुज दालियान का रियल वर्काउट और ये वर्काउट होगा उनका बाइसेप्स का दोस्तों पहली एक्सराइज ये कर रहे हैं सिटिट डंबल करन और इसके तीन सेट करेंगे पहले सेट में लाइट और दूसरे में हैवी और तीसरे में मैक्सिमम वेट यूज करेंगे रैपिटेशन के लिए हम आपको सला देते हैं यदि आपको साइज गेन करना है तो आप हैवी वेट यूज करें और कम रैपिटेशन रखी और यदि आपको rip करना है, fat loss करना है, तो आप light weight यूज़ करें और ज़्यादा repetition निकालें और आप type of exercise भी ज़्यादा रखें और अभी हम कर रहे हैं सिट्ट डंबल करल का दूसरा set और इसमें हमने डंबल लिया है 30 kg का किसी भी exercise के दोरान जब आप weight उठाते हो तो आपको सांस भर के weight उठाना चाहिए और जब आप weight down में लेके जाते हो तब आपको सांस छोड़ना चाहिए जैसे अनुजदालियान आपको दिखा रहे हैं, वो जब डंबल उठा रहे हैं तो सांस अंदर भर रहे हैं और जब डंबल नीचे जा रहा है, weight नीचे जा रहा है तो सांस भाहर निकाल रहे हैं कर दो सांस भाहर रहे हैं और अब यह हमारा होगा सेटिड डंबल करल का तीसरा साइट और इसमें हम डंबल इस्तमाल करेंगे 35 कजी का आपकी एक्सरसाइज ऐसी हो यह निर्बर करता है आपके पार्टनर पर भी यदि आपका एक्सरसाइज पार्टनर अच्छा है तो वो आपको सही समय पर सही तरीके से हेल्प देगा और आपको एक्सरसाइज में अच्छे रिजल्ट मिलेंगे अबस्तमाल आपके पार्टनर अच्छान करेंगे पार्टनर अच्छान तर्टनर आपके पार्टनर अच्छान और यहां हम दूसरी एक्सराइज करेंगे स्टैंडिंग बारबल कर और पहले सेट में हम वेट यूज करेंगे 20 kg और अब हम करेंगे स्टैंडिंग वारबल कल का दूसरा सेट और इसमें हम वेट लेंगे 30 kg और दोस्तों यह होगा हमारा स्टैंडिंग बारबल करल का तीसरा सेट और इसमें हम मैक्सिमम वेट रखेंगे और इसमें हम वेट यूज करेंगे 40 kg और इसमें हम वेट रखेंगे और अब हम करेंगे बाइसेप्स की तीसरा सेट रखेंगे और इसरी एक्सराइज इस्टैंडिंग डंबल हैमर और इसके भी हम तीन सेट करेंगे पहले सेट में हम वेट इस्तमाल करेंगे 30 kg डंबल और दूसरे सेट में हम 30 kg डंबल इस्तमाल करेंगे तीसरे सैट में हम सपोर्ट के साथ मैक्सिमम वेट यूज़ करेंगे दूज़ के लिए यूज़ के लिए यूज़ करेंगे लिए मैक्सिमम वेट अबाइटा आंगे यूज़ के लिए वेट। झाल झाल और अब हम करेंगे इस्टेंडिंग डंबल हमेर का तीसरा सेट और इसमें हम वेट यूज़ करेंगे 40 गेजी और अब हम करेंगे फौर्थ एंड लाश्ट एक्सरसाई्ज परीचेर बार्बेल करल और इसके हम تीन सेट करेंगे यहां पहले सेट में हमने वेट इस्तंमाल किया है 20 केजी और दूसरे सेट में वेट लेंगे 30 केजी और तीसरे सेट में मैक्सिमम वेट लेंगे हम 40 kg प्रीचेर बार्बेल कर एक्सराइज हम विदाउट सपोर्ट के करेंगे दोस्तों बोडी बिल्डिंग में एक्सराइज का बहुत बड़ा महत होता है मसल का साइज बढ़ाने के लिए हम हैवी वेट से एक्सराइज करते हैं लेकिन जरूरी नहीं है कि आप उस एक्सराइज को हर बार हैवी वेट से करें अगर आप हर बार एक एक्सराइज को हैवी वेट से करते हो तो वो भी हमारे मसल की ग्रोथ के लिए इतना चाप नहीं है दोस्तों इस विशे पर हम एक दिन खिर कभी बाते करेंगे नई वीडियो के साथ और उस वीडियो में हम आपको बताएंगे टाइप ओप एक्सराइज के बारे में और दोस्तों हम आपको बताएंगे हैवी वेट से एक्सराइज करने के क्या लाब है और किस तरीके से आप हैवी वेट से एक्सराइज कर सकते हो और लाइट वेट से एक्सरसाइज आपको कब करनी चाहिए और क्या इसके लाब है दोस्तो ये हमारा प्रीचर बार्बेल करल का चोथा सैट है और इसमें हमने वेट यूज किया है 45 केजी दोस्तो ये था मेरा आज का बाइसेप्स का वरक आउट और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें